Good evening students. Last time we discussed chapter 3 exponent and power, and in this video we start new chapter. New chapter is algebraic expression. Algebraic expression के बारे में हमने सिक्स क्लास में भी एल्जेब्रा एक चैप्टर पढ़ा था। तो इसमें हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे लिटरल नंबर्स। लिटरल नंबर मतलब कि जो अल्फ़ाबेट होते हैं उनकी बात हो रही है कि हम जो अननोन कोई भी वैल्यू है उसको हम एक्स वाई के इक्वल मान लेते हैं। तो डेफिनेशन के according the letter which are use to represent replace number are nos and literal numbers are simply literals. मतलब कि जो हम अल्फ़ाबेट जो भी लेटर यूज़ करते हैं किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए या उसको रिप्लेस करने के लिए, उनको हम सिंपली लिटरल बोलते हैं। ठीक है, जैसे कि अगर हम एक एग्जांपल देखें, perimeter of a square, perimeter of square को हमने क्या किया, लेंथ जो हमारी यहाँ पे जो लेंथ आएगी, इसकी जो साइड आएगी उसको हमने किससे लिखा है, एस से लिखा है। ठीक है, तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फार्मूला क्या होता है, फोर इंटू साइड। और साइड को हमने क्या माना, साइड की वैल्यू हमें गिवन नहीं है, लेकिन साइड की वैल्यू को हमने लिटरल शब्द एस से माना है। तो यहाँ पे पेरीमीटर को हम पी से ले रहे हैं, साइड को हम एस से ले रहे हैं, तो फार्मूला बना P equal to four S. तो ये हमने पेरीमीटर को पी से रिप्लेस किया है, साइड को हमने एस से रिप्लेस किया है, तो हमारा P equal to four S एक वैल्यू बन गई है ना। तो ये Algebraic Expressions में हम क्या करते हैं, नंबर्स और लेटर का यूज़ करते हैं। एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं हम 4.1, असाइनमेंट 4.1 या एक्सरसाइज 4.1 मान लीजिए। इसमें first question is MCQ. One apple weight is 75 grams and one orange weight is 40 gram. The weight of X apples and Y orange is, मतलब एक एप्पल का वेट 75 ग्राम दे रखा है, वन ऑरेंज का वेट 40 ग्राम दे रखा है, लेकिन the weight of X apples and Y orange दोनों का वेट साथ में निकालना है, है ना। इसने कहा weight of X apple and Y orange, दोनों का वेट साथ में निकालना है, इसलिए तो एंड आया और वेट शब्द का यूज़ एक बार होके दोनों को एंड में लिया है, एंड मतलब कि प्लस करना है। तो यहाँ पे टोटल करेंगे तो हम जानते हैं कि अगर वन ऑरेंज है तो वन ऑरेंज का वेट तो वाई, अ, फोर्टी ग्राम है, है ना, और ऑरेंज कितने हैं वाई, तो वाई ऑरेंज का वेट कितना हुआ, वाई का इंटू फोर्टी में कर देंगे, क्योंकि अगर एक ऑरेंज है तो फोर्टी, टू ऑरेंज होगा तो two into forty, three orange है तो थ्री इंटू फोर्टी, तो जितने भी ऑरेंज हो गए उसका इंटू अगर वेट, वेट में होगा तो वो नंबर ऑफ ऑरेंज का वेट आएगा। और एक्स का भी ऐसे ही, एप्पल, एक्स एप्पल है तो वन एप्पल का 75 ग्राम, तो टू एप्पल का two into seventy five, three apple का थ्री इंटू सेवेंटी फाइव, तो एक्स एप्पल का क्या होगा, एक्स इंटू सेवेंटी फाइव। तो सेवेंटी फाइव एक्स तो आपका किसका वेट है, एप्पल का, और फोर्टी वाई किसका वेट है, ऑरेंज का। तो टोटल क्या हुआ, प्लस करेंगे, है ना, तो ये आपका आंसर हुआ, सी ऑप्शन इज करेक्ट। और ये क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि फोर्टी के साथ एक्स है, जबकि एक्स क्या है, एप्पल है, और फोर्टी किसका वेट है, ऑरेंज का वेट है, इसलिए बी वाला ऑप्शन गलत है। आपको सर बी में भी तो यही हो रहा है, लेकिन आप ध्यान से देखोगे तो सेवेंटी फाइव के साथ वाई का इंटू हो रहा है, मतलब कि जो वेट एप्पल का है उसमें ऑरेंज का इंटू कर दिया तो वैल्यू गलत आ जाएगी ना, इसलिए बी ऑप्शन रॉन्ग है। और टोटल में प्लस होता है तो ए और डी तो हो नहीं सकता, तो बी और सी होगा, लेकिन राइट ऑप्शन क्या है, सी है। Okay, second, one pencil cost two rupees and one fountain pen cost is fifteen, the cost of X pencil and Y fountain pen. तो फाउंटेन पेन जो हमारा पेन है वो वाई लेके हम आ रहे हैं, पेंसिल एक्स लेके आ रहे हैं, तो टोटल कॉस्ट क्या हुई, तो वही एक्स का टू में इंटू हो जाएगा तो टू एक्स, और फिफ्टीन का वाई में इंटू हो जाएगा तो फिफ्टीन वाई, तो एक्स टू एक्स और फिफ्टीन वाई का प्लस जो होगा वो टोटल कॉस्ट बताएगा, तो ये हमारा option A is correct. Next second question हम सॉल्व करते हैं। सेकंड क्वेश्चन में हमारे पास है write the algebraic expression for each of the following statement or phrases using the numbers, literal and basic operation. Basic operation का मतलब होता है प्लस माइनस इंटू डिवाइड, है ना, ये चार जो ऑपरेशन है वो हमारे बेसिक होते हैं। लिटरल मतलब कि अल्फ़ाबेट और नंबर मतलब कि नंबर्स जो आप जानते हो। तो इनका यूज़ करके हमें क्या बनाना है, Algebraic Expressions बनाना है। Algebraic Expressions मतलब सेंटेंस को हम, अ, इस तरीके से बनाएंगे, ये Algebraic Expressions है ना, टू एक्स माइनस फिफ्टीन, इस तरह से हमें बनाना है। तो हम फर्स्ट वाला सॉल्व करते हैं। The sum of X and five is added to Y, मतलब सम किसका करना है, एक्स और फाइव का, और उसको जो आंसर आएगा एक्स प्लस फाइव का वो एड करना है, एडेड मतलब फिर से एड करना है किसमें, वाई में। तो सॉल्व करते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन को। तो यहाँ पे फर्स्ट में क्या है, sum of X and five, तो एक्स और फाइव को सम कर दिया तो दोनों को ब्रैकेट में लिखा, और ये जो सम आया है इसको वाई में एडेड करना है तो वाई को प्लस कर देंगे हम, तो ये हमारा स्टेटमेंट बन गया फर्स्ट वाले का। ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट देखते हैं। सेकंड जो है X less than the sum of Y and Z, तो वाई और जेड में से लेस देन करना है एक्स को, तो पहले हम सम करेंगे उसमें से कम करेंगे, तो एक वाई प्लस जेड का सम किया तो वो ब्रैकेट में लिखा वाई प्लस जेड, और इस सम में से क्या लेस देन करना है, माइनस एक्स, तो एक्स को माइनस कर लेंगे, मतलब लेस देन का मतलब माइनस, तो एक्स को माइनस कर लिया तो वाई प्लस जेड ब्रैकेट के अंदर और माइनस एक्स, हमने यही लिख दिए हैं क्योंकि बहुत सिंपल क्वेश्चन थे, अब आपको फेयर में लिखना है। ठीक है, थर्ड है four times the sum of X and Y, मतलब एक्स और वाई का जो सम हो रहा है उसका फोर टाइम्स करना है। तो एक्स प्लस वाई करके ब्रैकेट में लिखा और इसका फोर टाइम मतलब फोर का मल्टीप्लाई कर देंगे। तो आंसर क्या बना? फोर ब्रैकेट में एक्स प्लस वाई। नेक्स्ट है the quotient of X by Y is added to the product of X Y. मतलब क्वोशेंट मतलब कि जो हमारा आंसर आता है किससे डिवाइड करने पर, एक्स को डिवाइड करना है बाय वाई से, मतलब एक्स अपॉन क्या आएगा वाई, क्योंकि एक्स को डिवाइड किया वाई से तो ये आंसर आया। और इसका जो आंसर आ रहा है एक्स अपॉन वाई का वो एड होगा, एडेड प्लस का होगा किसमें, product of X and Y, मतलब एक्स और वाई का मल्टीप्लाई में, तो एक्स वाई आएगा। तो आंसर हुआ X upon Y plus X Y, ठीक है, ये हमारा कंप्लीट हो गया। Next question number third, four और फिफ्थ हम नहीं कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि सिंपल क्वेश्चन हमें करने थे, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ हमें नॉलेज लेना है कि Algebraic Expressions बनता है कैसे। बाकी डिटेल जो अच्छे क्वेश्चन है वो नेक्स्ट एक्सरसाइज में आ रहे हैं, ये हमने सिक्स क्लास में भी किए थे। आप चाहें तो थर्ड फोर्थ फिफ्थ अपने लेवल से आप do your self कर सकते हैं, नहीं तो कंपलसरी नहीं है। हमने फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन कर लिया है नॉलेज के लिए, तो ये काफ़ी है। नेक्स्ट एक्सरसाइज पे आते हैं। उससे पहले हम Algebraic Expressions को समझते हैं कि अगर Algebraic Expressions वाकई में होता क्या है, ठीक है, तो समझते हैं हम। तो सबसे पहले हम वेरिएबल और कांस्टेंट को समझते हैं। तो variable and constant of Algebraic Expression, तो वेरिएबल क्या होता है? A symbol which can take various numerical value is called the variable और लिटरल। मतलब जो एक्स वाई और अल्फ़ाबेट जो होते हैं उनकी वैल्यू क्या होती है? वेरियस न्यूमेरिक वैल्यू, मतलब चेंज होती है, नॉट फिक्स वैल्यू। आप ये भी लिख सकते हो a symbol which take can take not fix value is called the variable. मतलब वेरिएबल की वैल्यू फिक्स नहीं होती है। कभी आपने देखा होगा तो एक्स की वैल्यू टू आ जाती है, कभी ट्वेल्व आ जाती है, कभी माइनस टू आ जाती है, कभी टेन आ जाती है। तो जो वे-, वेरिएबल है उसकी वैल्यू क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अलग-अलग आती है ना, कभी टू आ रही है, कभी थ्री आ रही है, कभी माइनस टेन आ रहा है। तो जो वैल्यू, जो सिंबल जिसकी वैल्यू कभी भी फिक्स नहीं है वो वेरिएबल होते हैं। अब कांस्टेंट जो होते हैं, a symbol which fix numeric value is called the constant. जिनकी वैल्यू फिक्स है, मतलब अगर हमें वन लिखना है तो वन ही लिखना है, अगर एक्स के साथ वन है तो वन आएगा, टेन है तो टेन आएगा, माइनस टेन है तो माइनस टेन आएगा। तो जो नंबर्स होते हैं वो होते हैं कांस्टेंट। तो Algebraic Expressions में हमने देखा है कि नंबर भी होते हैं और सिंबल भी होते हैं। तो जो अल्फ़ाबेट होते हैं उनको हम वेरिएबल बोलते हैं और जो नंबर्स होते हैं उसको कांस्टेंट बोलते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम Algebraic Expressions की मेन डेफिनेशन आ रही है जिसमें लिखा है एक combination of constant and variable connect by the sign of the fundamental operation of addition, subtraction, multiplication, division is called the Algebraic Expression। मतलब अगर हम कांस्टेंट और वेरिएबल को कनेक्ट करें किन के द्वारा, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के द्वारा, तो वो कहलाते हैं Algebraic Expression। मतलब फॉर एग्जांपल जैसे आपने देखा कि ये थ्री और एक्स का इंटू हो रहा है, थ्री और एक्स के बीच में कोई भी सिंबल नहीं है तो मल्टीप्लाई है, तो ये एक Algebraic Expression है और ये भी दूसरा Algebraic Expression, और दोनों को अलग-अलग माइनस में लिखा तो पूरा भी Algebraic Expression है, ठीक है। तो सिंगल भी हो सकता है, दो साथ में भी हो सकते हैं, दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये है, तो ये भी एक Algebraic Expression है क्योंकि इसमें वेरिएबल और कांस्टेंट दोनों है, और दोनों किस तरह से कनेक्ट है, मल्टीप्लाई के रूप में। अगर हम लिखेंगे एक्स प्लस थ्री, तो ये भी एक Algebraic Expression है क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, वेरिएबल और कांस्टेंट प्लस के साथ कनेक्ट है, तो ये भी Algebraic Expression है, ठीक है। अगर आप माइनस के साथ लिखते हो तो माइनस, जैसे कि एक्स प्लस थ्री भी Algebraic Expression है, फाइव माइनस टू ये माइनस के साथ कनेक्ट है, तो ये भी एक Algebraic। अगर सिंगल चाहते हो तो आप सिंगल में, हाँ, एक्स माइनस सेवन लिख सकते हो, तो ये भी एक Algebraic Expression है। एक्स माइनस सेवन वाई भी लिख सकते हो, ये भी एक Algebraic Expression है। तो वेरिएबल कांस्टेंट कनेक्ट होनी चाहिए symbol plus minus into divide से, तो Algebraic Expression बनता है। ऐसा भी हो सकता है वाई अपॉन थ्री, ये डिवाइस से कनेक्ट है, तो ये भी एक Algebraic Expression है, ठीक है। मल्टीप्लाई में तो हमने बता ही दिया है कि थ्री एक्स, ये भी मल्टीप्लाई से Algebraic Expression बना हुआ है। आगे है various part of the Algebraic Expression। Algebraic Expression में बहुत सारे पार्ट होते हैं, separate by the sign plus or minus और are called at the term of Algebraic Expression। Expression means Algebraic Expression। तो जो वेरी Algebraic Expression में अलग-अलग पार्ट आपको नज़र आते हैं वो क्या कहलाती है, टर्म। और टर्म किस तरह से सेपरेट होती है, प्लस और माइनस से। जैसे अब ये पूरा एक क्वेश्चन है, तो ये पूरा क्वेश्चन Algebraic Expression है, लेकिन इनमें अगर आपको टर्म फाइंड करनी है, टर्म, तो टर्म कैसे सेपरेट होगी, प्लस और माइनस से। जैसे ये माइनस है तो उसके आगे वाला पूरा ये एक साथ मल्टीप्लाई में है, लेकिन फिर भी एक टर्म है, क्योंकि टर्म अलग कैसे होगी, या तो माइनस का सिंबल आ जाए या प्लस का आ जाए। तो ये वन टर्म है, ये टू टर्म है, ये थ्री टर्म है, ये फोर टर्म है। तो यहाँ पे कितनी टर्म है, फोर टर्म है, क्योंकि प्लस माइनस के बाद फोर क्वेश्चन लिखे हुए हैं, फोर टर्म है, ठीक है। तो हमारी टर्म कौन कौन सी है तो हमने कोमे लगा के लिख दिए, तो टर्म हम प्लस माइनस से सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो टर्म की बेस पर Algebraic Expressions के नाम होते हैं। तो Algebraic Expressions को हम देखते हैं टाइप्स ऑफ Algebraic Expressions। तो अलग-अलग तरह के नाम होते हैं। तो सबसे पहले मोनोमियल। मोनोमियल जो होता है उसमें Algebraic Expressions में केवल ओनली वन टर्म होती है, इज कॉल्ड द मोनोमियल, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे थ्री अकेला है तो ये भी एक Algebraic Expressions है, तो ये मोनोमियल का एग्जाम्पल है। टू एक्स मोनोमियल का एग्जाम्पल है, फाइव एक्स स्क्वायर वाई ये भी मोनोमियल का एग्जाम्पल। मतलब मल्टीप्लाई तो हो रहे हैं, एक्स और नंबर्स में मल्टीप्लाई हो रहा है, लेकिन प्लस माइनस का सिंबल बीच में आया नहीं है, तो ये सिंगल टर्म है। सिंगल टर्म है मतलब ओनली वन टर्म है, तो ये सारे मोनोमियल के एग्जाम्पल है, ठीक है। बाइनोमियल, बाइनोमियल में क्या होता है, टू टर्म होती है। An Algebraic Expression two term is called the bino-, binomial. Algebraic Expression with two term, दो टर्मों के साथ जो Algebraic Expressions होता है वो बाइनोमियल। जैसे आप देखिए यहाँ पे थ्री और एक्स, थ्री मतलब एक्स प्लस थ्री जो हमारा है, इसमें क्या हो रहा है, एक्स अलग हो गया, प्लस के साथ थ्री अलग हो गया, तो प्लस से क्या हुआ, ये दोनों सेपरेट हो गए, अलग अलग हो गए। तो यहाँ पे दो टर्म बन गई, एक आगे बन गई एक पीछे बन गई, तो ये बाइनोमियल, दो टर्म होने से बाइनोमियल। यहाँ पे फाइव और टू एक्स, इन दोनों के बीच में माइनस आया, तो माइनस आ जाए या प्लस आ जाए तो वो टर्म जो होगी वो सेपरेट हो जाती है, अलग अलग हो जाती है। यहाँ पे कितने टर्म है, दो टर्म है, इसलिए ये बाइनोमियल। यहाँ पर भी ये दो टर्म है तो ये बाइनोमियल है। यहाँ पर ये दो टर्म है, बाइनोमियल है। यहाँ पे ये दो टर्म है, बाइनोमियल। तो ये दो टर्म होने के कारण ये बाइनोमियल, टू टर्म। ट्राइनोमियल नाम से ही स्पष्ट है, ट्राइनो तीन टर्म होगी, तो एक an Algebraic Expression with two three term is called the trinomial. यहाँ पे देखिए टू एक्स वाई और थ्री, प्लस या माइनस कुछ भी आ जाए टर्म सेपरेट हो जाती है। तो ये एक टर्म हो गई, ये माइनस के बाद दूसरी टर्म है, प्लस के बाद तीसरी टर्म है, तो ये ट्राइनोमी, ट्राइनोमियल है। ये भी ट्राइनोमियल है, थ्री टर्म है, यहाँ पर भी ये थ्री टर्म, तो ये ट्राइनोमियल का एग्जाम्पल। तो टर्म की बेस पे नाम हम देख रहे हैं, तो सिंगल में मोनोमियल, दो टर्म होगी तो बाइनोमियल, थ्री टर्म होगी तो ट्राइनोमियल। फोर टर्म अगर होगी, फोर टर्म अगर है Algebraic Expression containing four term which called the quadronomial, quadricnomial. तो क्वाड्रिकनोमियल कब होगा, जब फोर टर्म होगी, ठीक है। तो यहाँ पे one two three four term है, तो ये क्वाड्रिकनोमियल है। पोल, पोलिनोमियल कब होगा, पोलिनोमियल जब होगा जब टू या उससे ज़्यादा जो भी टर्म होती है वो पोलिनोमियल के अंतर्गत आती है। मतलब आप बाइनोमियल को भी पोलिनोमियल बोल सकते हो, ट्राइनोमियल को भी पोलिनोमियल, क्वाड्रिकनोमियल को भी पोलिनोमियल बोल सकते हो, उससे ज़्यादा फाइव टर्म हो, सिक्स टर्म हो, कितनी भी टेन टर्म हो, सब पोलिनोमियल। लेकिन सिंगल टर्म वाले को पोलिनोमियल नहीं बोलेंगे, उसमें केवल मोनोमियल ही बोलेंगे। लेकिन बाइनोमियल से लेकर जितने भी हैं, टू हो या टू से ज़्यादा कितने भी टर्म हो, उन सबको हम पोलिनोमियल बोल सकते हैं। तो पॉलिनोमियल हो गया, क्वाड्रिनोमियल हो गया, ट्राइनोमियल, बाइनोमियल और मोनोमियल हमने पढ़ लिया, ठीक है। अब जैसे एक क्वेश्चन है एर्थ वाला, इसमें आइडेंटिफाई करना है मोनोमियल कौन है, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल, क्वाड्रिनोमियल और तो हमने देखा ये सेवन अकेला है तो मोनोमियल में आया, यहाँ पे दो टर्म है बाइनोमियल में आया, यहाँ पे थ्री टर्म है ट्राइनोमियल में आया, यहाँ पे फोर टर्म है क्वाड्रिनोमियल में आया। इसी तरह से ये किस तरह का Algebraic Expressions है, तो ये प्लस माइनस के बाद माइनस से आगे एक टर्म हो गई, माइनस के बाद दूसरी टर्म है, प्लस के बाद तीसरी है, तो थ्री टर्म है, तो ट्राइनोमियल है एग्जाम्पल के थ्रू। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी इज करेक्ट। अब हम एक्सरसाइज पर आते हैं, एक्सरसाइज 4.2, यहाँ से हमारे क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा एमसीक्यू। एमसीक्यू में क्या लिखा है, the term is expression four y square minus five x are. तो यहाँ पे इसके टर्म बताने हैं, तो टर्म बताने हैं तो हम देख रहे हैं कि एक में लिखा है four y square comma five x, तो फोर वाई स्क्वायर भी है, फाइव एक्स भी है। यहाँ पे लिखा है फोर वाई स्क्वायर और माइनस फाइव, तो माइनस भी है, और यहाँ पे वाई स्क्वायर लिखा है लेकिन फोर गायब कर दिया, और यहाँ पे माइनस फाइव एक्स और यहाँ पे ये लिखा है। तो मेरी बात सुनो, टर्म जो होगी वो पूरी होती है, तो फोर वाई स्क्वायर पूरा एक हो गया और फाइव एक्स है, लेकिन है ना माइनस जब भी आएगा उसको हमें नंबर के साथ लेना है, प्लस आए तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं, कोई कुछ भी नहीं लिखते हैं तो भी प्लस होता है। तो माइनस जब भी आए उसको नंबर के साथ लेना है। तो हमारी दो टर्म यहाँ पे कौन सी हुई, एक हुई फोर वाई स्क्वायर और सेकंड हो गई माइनस फाइव एक्स, तो इसलिए हमारा डी ऑप्शन राइट है। तो टर्म सेपरेट कब होगी, माइनस अगर है तो उसको हमें उस टर्म के साथ लेना पड़ेगा, ठीक है। तो माइनस को लिया तो माइनस फाइव एक्स आएगा, ये हमारा D is right option. Which of the following is not a binomial, कौन सी बाइनोमियल नहीं, बाइनोमियल में क्या होती है, दो टर्म होती है, यहाँ पर माइनस के आगे एक है, एक पीछे दो टर्म है, ये बाइनोमियल है। यहाँ पर बी प्लस सी, ये भी दो टर्म है, प्लस के बाद सेपरेट हो गई, यहाँ बीच में प्लस है और आगे प्लस के आगे भी पूरी एक ये माइनस इस टर्म के साथ जाएगा, इस माइनस के आगे कोई टर्म होती तो हमारी ये ट्राइनोमियल होती, लेकिन माइनस के आगे कुछ, कुछ भी नहीं है, तो ये minus seven x y square एक सिंगल टर्म है, प्लस के बाद सेकंड टर्म है, तो ये भी बाइनोमियल है। लेकिन यहाँ पे देखिए माइनस के आगे भी है, माइनस के पीछे और प्लस के बाद, तो वहाँ पे वन टू थ्री टर्म, तो ये हमारा ट्राइनोमियल है, तो ये ऑप्शन बाइनोमियल नहीं है, नॉट ए बाइनोमियल, तो option B is correct. Okay, इसके बाद सेकंड क्वेश्चन हमारा है Identify the variable and constant where the perimeter is P of square is given by the formula P equal to four S. तो वेरिएबल क्या होते हैं? लेटर होते हैं, है ना, इंग्लिश अल्फ़ाबेट के लेटर। तो वेरिएबल इक्वल टू हमारे यहाँ पे वेरिएबल क्या है फार्मूले में, पी और एस। और कांस्टेंट क्या है, नंबर होते हैं जिनकी वैल्यू चेंज नहीं होती, तो नंबर फोर हमारा कांस्टेंट है। तो ये आप आसानी से कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा थर्ड वाला, ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है। इसमें लिखा है write the following in exponential form. Exponential form का होता है पावर में लिखना है, है ना। तो फर्स्ट में लिखा है A multiply A multiply A multiply which time, ten time. तो इसका जो आप आंसर लिखोगे तो ए की पावर कितनी हो जाएगी, टेन हो जाएगी, क्योंकि ए कितनी बार है, टेन टाइम मल्टीप्लाई है। तो हमने बताया आपको कि जब जैसे ए की पावर टेन है, मतलब इसका मीनिंग क्या है, नीचे वाला ए कितनी बार मल्टीप्लाई करना है, टेन टाइम। तो हम इस तरह से क्वेश्चन कर चुके हैं। उसके बाद ये seven A multiply A B multiply B C multiply C, तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा seven A square B square C square, ये हमारा आंसर हो जाएगा। फिर thirteen multiply P multiply P seven times and Q multiply Q multiply twelve time. तो यहाँ पे हमारा आंसर जो आ जाएगा थर्टीन पी पी की पावर सेवन, क्योंकि सेवन टाइम है, और क्यू की पावर हो जाएगी ट्वेल्व। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर कंप्लीट हो गया है सेकंड थर्ड वाला। तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you very much.